How to change Gmail password without mobile number. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर जो है मैं आपको बताऊंगा कि कैसे आप जीमेल के पासवर्ड को चेंज कर सकते हैं, वो भी बिना मोबाइल नंबर के। ठीक है, यदि आपके पास मोबाइल नंबर वगैरह कुछ नहीं है तो दोस्तों कैसे चेंज किया जा सकते हैं, आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी का जो ट्रिक है वो करके बताऊँगा। ठीक है, तो आप दोस्तों यहाँ पर जो है वीडियो को शुरू से लेकर अंत तक पूरा जरूर देख लीजिएगा। यदि आप यहाँ पर कोई भी प्रोसेस को मिस करते हो तो हो सकता है आपका जो पासवर्ड है वो चेंज करने का ऑप्शन ना निकले, तो उसके लिए दोस्तों आपको जो है वीडियो को पूरा देखना होगा। ठीक है, और दोस्तों यदि आपने जो है चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया हुआ है तो दोस्तों वीडियो शुरू करने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कीजिए, साथ ही साथ चैनल को भी दोस्तों यहाँ पर सब्सक्राइब करने के बाद आप यदि ऑनलाइन से जो है पैसा कमाना चाहते हैं तो आप हमारा वीडियो डिस्क्रिप्शन पर जाके वो भी चेकआउट कर सकते हैं। और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर आप हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। ठीक है, और यहाँ पर दोस्तों आप जो है Twitter का लिंक डिस्क्रिप्शन पर जाके देख सकते हैं। ठीक है, तो चलिए दोस्तों यहाँ पर मैं आपको ले चलता हूँ अपने जीमेल अकाउंट पर। तो ये दोस्तों हो गया मेरा जीमेल ऐप ओपन। उसके बाद दोस्तों आपको जाना है ऊपर, ये जो आइकॉन है आपका प्रोफाइल का उसके ऊपर में टैप करना है। उसके बाद मैनेज योर गूगल अकाउंट पर चले जाना है। ठीक है, तो मैनेज योर गूगल अकाउंट पर जाने के बाद जो है दोस्तों यहाँ पर पासवर्ड जो है उसको चेंज करने का ऑप्शन, आपको स्क्रॉल डाउन करके दोस्तों यहाँ जो है सिक्योरिटी पर जाना होगा। ठीक है, उसके बाद दोस्तों आपको क्या करना है, आपको पासवर्ड पर टैप करना है। तो पासवर्ड पर टैप करने के बाद दोस्तों यहाँ पर आपको ऑप्शंस जो है दिखाई देगा। पहले जो यहाँ पर ऑप्शन है आपको पासवर्ड ऐड करने का ऑप्शन दिया जाएगा। ठीक है, लेकिन दोस्तों आपको वो नहीं करना है। तो आपको दोस्तों यहाँ पर क्या करना होगा, आपको दोस्तों बिना मोबाइल नंबर के यदि पासवर्ड यहाँ पर चेंज करना है तो दोस्तों आप यदि ऑल पासवर्ड रिमेंबर करते हैं तो ऑल पासवर्ड को ऐड करके आप डायरेक्टली चेंज कर सकते हैं। ठीक है, तो यहाँ पर आपको सिंपली जो है अपना पासवर्ड भरना होता है। उसके बाद दोस्तों नेक्स्ट पर क्लिक करने के बाद आपको पासवर्ड चेंज करने का ऑप्शन दिया जाएगा। लेकिन दोस्तों यदि आपके पास जो है पासवर्ड बिल्कुल नहीं है तो फॉरगॉट पासवर्ड पर क्लिक कर लीजिएगा। ठीक है, उसके बाद दोस्तों एंटर लास्ट पासवर्ड बढ़ रहा है, तो यहाँ पर भी सेम है। यदि आपको दोस्तों पिछला वाला या फिर पिछले से पिछले वाले पासवर्ड को भी याद है, ठीक है, कौन सा वाला पासवर्ड भी आपको बिल्कुल याद है तो उस पासवर्ड को यहाँ पर एंटर करके देखिए। उसके बाद दोस्तों आपको नेक्स्ट पर क्लिक करके जो है चेंज करने का ऑप्शन दिया जाएगा। ठीक है, तो ये एक तरीका है बिना पासवर्ड का चेंज करने का। यदि आपको थोड़ा सा भी पासवर्ड याद है तो आप ट्राई कर सकते हैं, वरना ट्राई अनदर वे पर आपको चले जाना है। ठीक है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको मैं समझाते समझाते जाऊंगा आगे यहाँ पर क्या क्या आपको करना है। ठीक है, तो इसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको एक मोबाइल वेरिफिकेशन दिया जाता है, ठीक है, जिसके थ्रू आप चेंज कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों मैंने जो यहाँ पर नेक्स्ट ऑप्शन यानी कि ट्राई अनदर वे किया था, तो उसमें दोस्तों मेरा जो मोबाइल है वो अपने आप वेरीफाई हो गया। तो यहाँ पर दोस्तों वेरीफाई किया हो गया है, मैं आपको वो भी समझा देता हूँ।
तो इसलिए यहाँ पर दोस्तों वेरीफाई हुआ है, क्योंकि दोस्तों ये जो ईमेल है, ठीक है, इसी मोबाइल से क्रिएट किया हुआ है, तो उसके वजह से दोस्तों यहाँ पर मोबाइल को डिटेक्ट कर लेता है। उसके बाद दोस्तों आपको जो है यहाँ पर आ, यहाँ पर दोस्तों इस तरह का ऑप्शन दिया जाता है, ठीक है, is it you trying to recover your account. तो आप यदि येस करते हैं तो आपको चेंज करने का ऑप्शन दिया जाएगा, ठीक है। तो येस करने के बाद दोस्तों आप देख सकते हैं don't see the sign in notification resend it. तो यहाँ पर दोस्तों आपको थोड़ा सा वेट करना है, उसके बाद दोस्तों आपको यहाँ पर रिसेंड इट कर देना है, ठीक है। तो समथिंग वेंट रॉन्ग बता रहा है तो नेक्स्ट पे क्लिक करना है। उसके बाद दोस्तों आपको ट्राई करते करते रहना है, ठीक है, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर प्रोसेस जो है आपको आ, दो तीन बार तो करना होगा, क्योंकि दोस्तों यहाँ पर जल्दी से जो है चेंज नहीं हो पाते, ठीक है। तो दोबारा से ट्राई अनदर वे। उसके बाद दोस्तों यहाँ पर आपको जो है नेक्स्ट पेज पर ले जाया जाएगा। तो आप देख सकते हैं checking your Xiaomi Redmi 6A, ठीक है। तो आप दो, दोस्तों देख सकते हैं pull down notification bar and tap the sign in notification, tap yes on your phone, ठीक है। तो अभी दोस्तों इसको जो है स्क्रॉल डाउन करके यहाँ पर देख लेते हैं कि कौन सा वाला मैसेज आया है अभी। तो confirm whether is you trying to sign in, तो यहाँ पर दोस्तों आपको टैप करना है, ठीक है। ऊपर में जो आपको नोटिफिकेशन आया है उसमें टैप करना है आपको दोस्तों यहाँ पर जो है येस कर देना है, ठीक है। यदि no it's me, no it's not me कर देते तो दोस्तों आपको प्रॉब्लम आ सकते हैं, तो आपको येस कर देना है, ठीक है। तो यहाँ पर दोस्तों ये समथिंग रॉन्ग क्यों आ रहा है मुझे पता नहीं है, तो यहाँ पर दोस्तों आपको दोबारा से ट्राई करना होगा। यदि इस तरह का कोई भी प्रॉब्लम आते हैं, ठीक है, वो दोस्तों प्रॉब्लम जो है अपने आप ही फिक्स हो जाएगा। तो आपको सिंपली यहाँ पर ट्राई करते रहना है, ठीक है। तो दोबारा से आपको यहाँ पर ट्राई करना होगा अनदर वे। उसके बाद आपका जो पासवर्ड है वो चेंज हो जाएगा, ठीक है, बिना फ़ोन नंबर के। तो यहाँ पर दोस्तों बहुत सारे ऑप्शंस आपके पास होते हैं। तो एक तो दोस्तों यहाँ पर जीमेल से भी आप चेंज कर सकते हैं, ठीक है, या फिर दोस्तों आप यहाँ पर रिकवरी फ़ोन नंबर से भी कर सकते हैं। तो यहाँ पर दोस्तों इस तरह का ऑप्शन भी आपको मिलते हैं। लेकिन दोस्तों यहाँ पर यदि आप जो है रजिस्टर्ड जो मोबाइल से आपने जीमेल को बनाया हुआ है तो उसी मोबाइल पर करने से इस तरह का जो है आपको दिया जाएगा ऑप्शन, ठीक है, चेंज करने का। तो यहाँ पर दोस्तों आप देख सकते हैं दोबारा से सेम प्रोसेस आ रहा है, तो ट्राई अनदर वे करते हैं यहाँ पर। उसके बाद दोस्तों हम यहाँ पर देखते हैं, ठीक है, क्या करना होगा। तो गूगल सेंट ए नोटिफिकेशन, तो येस कर दीजिएगा। इसके बाद यहाँ पर दोस्तों साइन इन अप्रूव्ड, ठीक है, तो अप्रूव हो चुका है। अभी दोस्तों आप देख सकते हैं, ठीक है, क्रिएट पासवर्ड कॉन्फर्म। तो यहाँ पर दोस्तों ये जो है दो तीन बार करने के बाद ऑप्शन आ गया है। तो अभी दोस्तों यहाँ पर आपको सिंपली क्रिएट पासवर्ड, ठीक है, यानी कि आपको न्यू पासवर्ड ऐड करना है।
उसके बाद आपको कॉन्फर्म कर देना है, ठीक है। कॉन्फर्म पासवर्ड करने के बाद सेव कर दीजिएगा। तो इसके बाद आपका जो पासवर्ड है वो चेंज हो जाएगा। और दोस्तों यहाँ पर ना ही आपको जो है मोबाइल वेरिफिकेशन की ज़रूरत है, ठीक है, ना ही यहाँ पर मोबाइल नंबर की वेरिफिकेशन की ज़रूरत है, ना ही कुछ आपको चाहिए। सिंपली चेंज कर दीजिए, सेव कर दीजिए, चेंज हो जाएगा, ठीक है। बिल्कुल आसान सा प्रोसेस, लेकिन दोस्तों यहाँ पर थोड़ा टाइम आपको देना होगा। उसके बाद दोस्तों बिल्कुल आसानी से आपका काम हो जाएगा, ठीक है। तो आज के लिए दोस्तों बस इतना ही। उम्मीद करते हैं आपको जो है वीडियो पसंद आया होगा। Thanks for watching.